Hello mere pyare dosto, आज हम ऐसी डिश बनाने वाले हैं जो काफ़ी कॉमन पॉपुलर है और मोस्ट डिमांडिंग है, जो कोई खाने के लिए मना नहीं कर सकता और आप बनाने के लिए भी मना नहीं कर सकते। तो आज हम ऑथेंटिक shahi paneer masala बनाने जा रहे हैं, जो कि एकदम ढाबा स्टाइल बना है। ये इतना टेस्टी और डिलीशियस बनता है कि खाने वाला उंगलियां चाटते रह जाएगा। तो आप ज़रूर एक बार ये रेसिपी ट्राई करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। तो सबसे पहले ग्रेवी बनाने के लिए मैंने गैस ऑन करके एक पैन ले लिया है और उसमें दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। इसी के साथ मैंने इसमें दो तेज पत्ता डाल दिया है, दो दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग, दो चक्री फूल का टुकड़ा डाल दिया है मैंने। उसी के साथ दो इलायची, एक छोटी चम्मच जीरा और इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक इसका अरोमा ना छूट जाए। इसी के साथ दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो हरी मिर्च, सात से आठ लहसुन के कलियाँ, दो इंच अदरक का टुकड़ा। इसे अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें दो बड़े साइज़ के टोमेटो डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से पकाएंगे। उसी के साथ इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है और दो लाल मिर्च। अभी इसे अच्छे से हमें पंद्रह मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे पकाना है या जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो देखिए ग्रेवी का मसाला जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अभी हम इसे ठंडा होने देंगे और बाद में पीस लेंगे। हम shahi paneer masala बना रहे हैं तो उसमें काजू ज़रूर पड़ेंगे। तो मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए बॉइलिंग वाटर में भिगो के रख दिए हैं। मैंने आठ से दस काजू लिए हैं और दो चम्मच मगज बीज यानी वाटरमेलन सीड, ये आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाएंगे। मैंने यहाँ मैरिनेट करने के लिए ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। इसमें एक चम्मच चिली पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये प्रोसेस टोटली ऑप्शनल है, लेकिन इस प्रोसेस से हमारा पनीर जो है ना वो बनने के बाद भी रबड़ जैसा नहीं होगा, एकदम सॉफ्ट ही रहेगा। अभी इस मैरिनेटेड पनीर को एक फ्राइंग पैन में दो चम्मच ऑयल लेके अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए मैं अच्छे से फ्राई कर रही हूँ, लेकिन ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस मसाला कोट हो जाए, बस इतना ही हमको फ्राई करना है। ग्रेवी का मसाला भी कम्प्लीटली ठंडा हो चुका है, तो अभी हम इसे पीस लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया है और ये तेज़पत्ता ये हमें नहीं डालना है और ये दालचीनी का टुकड़ा भी हमें अलग कर देना है। तो मसाला ग्राइंड हो चुका है। अभी हम इसे स्मूथ बनाने के लिए थोड़ा सा छान लेंगे। तो मैंने ये अच्छे से छान लिया है। तो इससे क्या होगा ना, हमारा ग्रेवी एकदम स्मूथ बनेगा। पचास से भी ज़्यादा सब्जियों में बस यही बेसिक ग्रेवी यूज़ होती है। आप इस ग्रेवी को फ्रिज में स्टोर करके बाद में भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कोई गेस्ट आता है तो कोई सब्जी बनाना है तो आप इसी ग्रेवी का इस्तेमाल करके एकदम झटपट सब्जी बना सकते हो। अभी मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम करके एक चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच बेसन डाल दिया है। यही सीक्रेट ingredients है जो हमारे ग्रेवी को एकदम स्मूथ टेक्सचर देगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है।
इसके बाद मैंने दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, जो हमारे ग्रेवी को रेड कलर देगा और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी देगा। ये इतना तीखा होता नहीं है। मसालों को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ग्रेवी ऐड कर देंगे, जो हमने पहले पीस कर रखा था, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें काजू और मगज बीज का पेस्ट डाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक और अच्छे से भून लेंगे, जब तक ये ऑयल न छोड़ दे। जैसे ही ग्रेवी ऑयल छोड़ने लगेगी, हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे थोड़ा सा क्रश करके और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम पनीर क्यूब्स डालेंगे जो हमने पहले फ्राई करके रखे थे और अच्छे से चला लेंगे। इसे चार से पाँच मिनट तक हम इस ग्रेवी को पकाएँगे। लग रही है ना एकदम स्पाइसी और टेस्टी, जैसे एकदम रेस्टोरेंट में मिलती है। इसे अच्छे से पकने के बाद मैं इसमें shahi paneer masala डाल दी हूँ और इसे अच्छे से हम ऐसे मिक्स कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक पकाएँगे जब तक मसाला पूरा ऑयल ना छोड़ दे। ग्रेवी ने पूरा ऑयल छोड़ने के बाद हम इसमें क्रीम ऐड करेंगे। मैंने ये होममेड क्रीम ही ऐड की है, आप चाहे तो अमूल क्रीम भी ऐड कर सकते हो। तो हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल shahi paneer masala रेडी है। अभी हम फटाफट से गैस बंद करके सर्व करते हैं। लग रही है ना बिल्कुल लाजवाब। आप इस शाही पनीर मसाला को रोटी के साथ, कुलचे के साथ, नान के साथ या पराठे के साथ भी खा सकते हो, या आप राइस के साथ भी इसे खा सकते हो। ये सभी के साथ बहुत टेस्टी और यम्मी लगेगा। तो आप भी इस रेसिपी को घर पे ट्राई करिए। कोरोना पेंडेमिक में घर का खाइए, खुश रहिए, मस्त रहिए, स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। And thank you so much for watching my video.